दोस्तों एस आर पी की पावर सप्लाई है 28 वोल्ट, 12 वोल्ट और 380 वोल्ट। ये देखिए 380 का कनेक्शन इसका यहाँ पे दिया हुआ है। 380 का आउटपुट देखिए इस पिन पे आता है और यहाँ पे 36 और 28 और 12 है। 36 जनरली आती है, लेकिन ये 28 और 12 वोल्ट की है। इसमें जो पीएफसी में आईसी यूज़ की है 1653 यूज़ की हुई है और जो एसएमपीएस में आईसी यूज़ की है उसको क्लोज में दिखाता हूँ। सेवन पिन की आईसी है ये, thirty four B sixty five I C use की हुई है और ये सेवन पिन है। इसमें प्रॉब्लम ज़्यादा करके आ रहा है। देखिए यहाँ से एक ट्रैक रहता है, ये देखिए रेजिस्टेंस से एक ट्रैक आया है, यहाँ से वो यहाँ तक एक पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ से ऊपर ऊपर साइड में आ गया है और इस पॉइंट से कनेक्ट रहता है। तो जब इस सप्लाई में मॉसफेट वगैरह जाता है तो ये ट्रैक ओपन हो जाता है। तो आप, आपको ट्रेस करना होता है, वहाँ पे स्पार्क होता है ट्रांसफार्मर के पास में, ट्रांसफार्मर निकालना पड़ता है। बहुत ही केयरफुली आपको S M P S transformer को निकालना पड़ेगा, फिर आपको ट्रैक दिखेगा। इस ट्रैक को जंपर मारना होता है तो जंपर आप यहाँ से डायरेक्ट इस पर मार सकते हैं, यहाँ पे इस रेजिस्टेंस पे। जैसे मैंने एक सप्लाई में मारा है, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ से यहाँ जंपर मारा है मैंने, क्योंकि पीछे का ट्रैक इसका जल के ओपन हो गया था। तो ये थोड़ी सी अलग सप्लाई है। और यहाँ पे देखिए एक रेगुलेटर यूज किया है पंद्रह वोल्ट का, वो P F C I C के सप्लाई के लिए यूज़ किया है। ये रेगुलेटर ख़राब हो जाएगा तो आपका पी एफ सी काम नहीं करेगा, इससे भी आपका लो वोल्टेज का प्रॉब्लम आ सकता है, ब्लिंकिंग का प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप ये रेगुलेटर को भी चेक करें। पंद्रह वोल्ट का रेगुलेटर है, zero five seven eight one five, seven eight L one five lower size है इसलिए एल आया है इसमें। और बाकी सिमिलर है, इसमें twenty and sixty five MOSFET use किए हैं, एक बड़े साइज़ में है और एस एम पी एस के लिए छोटे साइज़ में सिंगल मॉसफेट है। आउटपुट में डायोड यूज़ किए हैं twenty M B R twenty two hundred, दो, दो, दो डायोड है यहाँ पे, एक बारह वोल्ट के लिए और एक अट्ठाईस वोल्ट के लिए। तो इस तरह से सर्किट है, इसको भी आराम से आप रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ भी एक रेगुलेटर यूज़ किया है, यहाँ भी एक रेगुलेटर यूज़ किया है, अच्छी सप्लाई है। ये रेगुलेटर इस S M P S I C के लिए सप्लाई के लिए यूज़ किया है और ये जो यूज़ किया है वो पी एफ सी के आई सी के लिए यूज़ किया है।